प्यारे बच्चों, अगर आप भी Bihar board से इस बार 12th का एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको बताने वाला हूं वो सवाल जिनको एग्जाम में दिए बिना, आपके क्वेश्चन पेपर में दिए बिना Bihar board का काम ही नहीं चलता। मतलब ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे अगर पिछले 6-7 सालों के क्वेश्चन बैंक को देखेंगे इंग्लिश के, चाहे वो साइंस वालों को पूछे गए हों या आर्ट्स वालों को, तो ये सवाल बार बार पूछे गए हैं रिपीटेडली। आप बिहार के किसी भी टीचर को ले आओ, उनको ये सवाल दिखाओ, बोलो सर क्या ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन हर साल इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। स्टार्ट करते हैं, पहला सवाल आपके सामने, और रोजाना शाम 6 बजे आप वेट करें, एक वीडियो आपको इस चैनल पर 12th English की Bihar board की मिलेगी। A sonnet is a poem of dot dot lines, यानी एक जो सोनेट होता है उसमें कितनी लाइन होती है, तो देखो सोनेट में 14 लाइन होती है। ये जो सोनेट है ना, आपका जो चैप्टर है जिसका नाम है the soldier, जिसको रूपर्ट ब्रूक ने लिखा है, वो एक सोनेट है। देखो सोनेट में 14 लाइन होती है, लेकिन ये इन 14 लाइंस को दो पार्ट में बांटा जाता है। पहली जो 8 लाइन है ना वो ऑक्टेव कहलाती है, और दूसरी जो 6 लाइन है ना वो सेस्टेट कहलाती है। 8 और 6 मिलकर 14 लाइन हो गई। 14 लाइन की पोएम को इंग्लिश में सोनेट कहते हैं, जो दो पार्ट में बटी होती है, ऑक्टेव एंड सेस्टेट। अगला सवाल है, ये क्वेश्चन 3-4 बार पूछा गया है कि ये जो ऑगस्टन पीरियड है वो कौन सी शताब्दी को कहा जाता है, तो भाई एटीन्थ सेंचुरी को याद रखेंगे, 18वीं शताब्दी को ऑगस्टन पीरियड कहा जाता है, ऑगस्टन पीरियड। आगे चलते हैं, देखो अंग्रेजी में अलग-अलग पीरियड हैं, जैसे विक्टोरियन पीरियड, आपने सुना होगा एलिजाबेथन पीरियड, क्वीन एलिजाबेथ के टाइम में वो एलिजाबेथन पीरियड। <clears throat> इस टाइम में जो है शेक्सपियर बड़े बड़े राइटर रहे हैं। विक्टोरियन पीरियड आपने सुना होगा क्वीन विक्टोरिया के बारे में इंग्लैंड की, तो इस पीरियड में नॉवेल बहुत पीक पे था। इस पीरियड में जो है वो ड्रामा बहुत पीक पे था, पीक का मतलब है ऊंचाई पर, उस टाइम में बहुत पॉपुलर था। और ये तो ना जाने कितनी बार पूछा गया, ये सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ की दो लाइन हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है। पहला तो ये है कि hoping to cease not till death, ये सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से है। और एक और मैं बता दे रहा हूं, I celebrate myself and sing myself. आपको ये वाली लाइन दे देगा और आपसे पूछेगा कि बताओ कि ये वाली लाइन कौन सी पोएम से है। आप आंख बंद करके टिक कर दोगे कि भाई ये सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से है। और यही लाइन नहीं बल्कि ये वाली भी, hoping to cease not till death. Question bank पलटो, मालूम पड़ेगा कि ये सवाल रिपीटेडली बार बार पूछे गए। और चौथा क्वेश्चन तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, the soldier वाली जो पोएम है उसके बारे में पूछा जाता है कि बताओ वो कैसी पोएम है और उसके जो पोएट हैं वो कैसे पोएट हैं। तो भाई अगर पोएम के बारे में पूछा जाए तो बोल देना कि ये वॉर पोएम है, और अगर पोएट के बारे में पूछा जाए तो बोल देना कि वॉर पोएट है।
कौन? रूपर्ट ब्रूक, जिन्होंने द सोल्जर वाली पोएम लिखा है। तो इस सवाल का जवाब वॉर होगा। कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि आपने टोटल कितना क्वेश्चन सही किया है। मैं वेट कर रहा हूं इन 30 क्वेश्चंस में से टोटल 30 क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। आपको बताना है आपने कितना सही किया। और ईद आने वाली है, ईद के मौके पर आपके लिए एक जबरदस्त ऑफर है। बिहार का सबसे ज्यादा सेल होने वाला कोर्स, जिसको इंग्लिश के लिए बच्चों ने लास्ट 2-3 साल में पसंद किया है और हर साल के बिहार के टॉप रैंकर्स बच्चों ने इस कोर्स को खरीदा है। आंख बंद करिए, जाइए बिहार के हर साल के स्टेट के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड टॉपर इस कोर्स को पढ़ते हैं। क्या है इसमें देखिए आप जाकर, ये कोर्स अब आपको 499 में नहीं बल्कि 3 दिनों के लिए 9 से 12 अप्रैल में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो सिर्फ 399 में मिल जाएगा। एक साल तक आप पढ़ सकते हैं आप अपने एग्जाम तक। I celebrate myself and sing myself, ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया कि ये जो है वॉल्ट विटमैन की लाइन है। क्यों? क्योंकि ये सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ वाली पोएम में से है। अगला सवाल है the word drama comes from, ये सवाल स्टोरी ऑफ इंग्लिश का है और स्टोरी ऑफ इंग्लिश से बार बार ये सवाल पूछे गए हैं। क्या कि ड्रामा वर्ड कौन सी भाषा का वर्ड है? तो वो ग्रीक भाषा का वर्ड है। और ये ग्रीक कहाँ की भाषा है? तो ग्रीस की भाषा है। ग्रीस कहते हैं हम यूनान देश को। आगे बढ़ते हैं, एक पोएम है पोएट्री सेक्शन में, उस पोएम का नाम है फायर हिम। बहुत सारे बच्चे इसको यहाँ पे एन को पढ़ देते हैं, एन को नहीं पढ़ना, एन यहाँ पर साइलेंट है, आपको पढ़ना है फायर हिम। तो ये जो फायर हिम वाली पोएम है उसमें जो स्पीकर है वो कौन से धर्म से बिलोंग करता है? ज़ोरोस्ट्रियन रिलीजन है उसका। एक बार और पढ़ रहा हूं मैं, आप बोलेंगे एक बार फिर से, ज़ोरोस्ट्रियन। ये जो ज़ोरोस्ट्रियन है पारसी धर्म के लोग होते हैं, ये लोग फायर की यानी आग की पूजा करते हैं। <clears throat> तो फायर हिम के जो राइटर हैं, पोएट हैं, जिनका नाम है केकी एन दारूवाला, जिनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला, जिनको कॉमनवेल्थ पोएट्री अवार्ड मिला, उन्हों वो <clears throat> वो पारसी धर्म से बिलोंग करते हैं। सेबी नाम का लड़का, S E I B E I होगा, 12 साल का है और कौन से देश से बिलोंग करता है? तो जापान से बिलोंग करता है, जापानीज बॉय। बर्ट्रेंड रसल, जिन्होंने ideas that have helped mankind लिखा है। अगर आपको पोएम चैप्टर समझ में नहीं आ रहा है तो जाइए चैप्टर नंबर 5 देखिए, प्रोज सेक्शन में ideas that have helped mankind है, उसके राइटर हैं बर्ट्रेंड रसल। और ये क्वेश्चन सबसे पहले 2018 में पूछा था, उसके बाद लगातार पूछता चला गया कि वो क्या-क्या थे। तो एक मैथमेटिशियन भी थे, वो एक फिलोसोफर भी थे, फिलोसोफर भी थे, वो एक हिस्टोरियन भी थे। क्योंकि ऑप्शन में हिस्टोरियन और फिलोसोफर नहीं है तो आपका सही जवाब होगा मैथमेटिशियन। लेकिन आपको ये तीनों ऑप्शन याद रखना है। हो सकता है आपको इस साल एग्जाम में कोई और ऑप्शन दे, इस तीनों में से जो ऑप्शन होगा आपको टिक करना है। कौन है जो शासक है प्राचीन मिस्र के? एंशिएंट मतलब प्राचीन और इजिप्ट मतलब मिस्र। अफ्रीका में एक कंट्री है उसका नाम है मिस्र।
इंग्लिश में इजिप्ट कहते हैं, जहाँ के पिरामिड के बारे में आपने सुना होगा, जहाँ की ममी के बारे में आपने सुना होगा, जो वहाँ के म्यूजियम में, अजायब घर में है, संग्रहालय में है। ये कहाँ के थे? फेरोज जो है वो शासक हैं प्राचीन मिस्र के। इसको हम अंग्रेजी में पढ़ेंगे फेरोज, ठीक है। जैसे भारत के शासक मुगल बादशाह, तो मुगल में कोई एक बादशाह का नाम नहीं है, एक्चुअली वो जो डायनेस्टी है पूरे वंशज का ही नाम है मुगल। उसी तरह से वहां जो डायनेस्टी थी उसका ही नाम था वो फेरोज, कोई एक बादशाह का नाम नहीं है वो। आगे चलते हैं, जॉन डन कहाँ कैसे पोएट है? तो एक मेटाफिजिकल पोएट है। आगे चलिए, मैकबेथ और जूलियस सीजर, ये शेक्सपियर की किताबें हैं, बार बार पूछा गया है ये, लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ वही है, ओथेलो के बारे में भी पूछा जाता है, हैमलेट के बारे में भी पूछा जाता है, एज you like it के बारे में भी पूछा जाता है। ये जितनी भी किताबें दिख रही हैं सब शेक्सपियर की किताबें। ये सवाल इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर आपके पहले चैप्टर से बार बार पूछा गया। आर फोर फादर्स, हमारे पूर्वजों ने did not invent machinery, machinery का आविष्कार नहीं किया, क्योंकि क्योंकि वो जानते थे कि हम गुलाम बन जाएंगे मशीनों के। They knew we would become slaves. अच्छा, सेबी जो है पैशनेटली इंटरेस्टेड था, जुनून की हद तक उस लड़के को लगाव था, किस चीज से? तो गोल्ड यानी कद्दुओं से। अगला सवाल है राधा कृष्णन, ये सेकंड चैप्टर से है, भारत इज माय होम से, कि जो डॉक्टर राधा कृष्णन हैं उन्होंने कभी नहीं खोया, नेवर लॉस्ट हिज फेथ, अपना विश्वास किस चीज में? तो इसेंशियल ह्यूमैनिटी ऑफ मैन में। इंग्लिश लैंग्वेज वो संस्कृत और पर्शियन से क्या है? तो इंग्लिश लैंग्वेज बहुत नई है, English language is younger than Sanskrit और पर्शियन और लैटिन। कोई भी भाषा है, संस्कृत हो, पर्शियन हो, चाहे लैटिन हो, इसकी तुलना में अंग्रेजी अभी बहुत छोटी है, बहुत युवा भाषा है ये। रोमांटिक रिवाइवल, बार बार ये सवाल पूछा जाता है, विलियम वर्ड्सवर्थ से जुड़ा हुआ है। एक्चुअली ये जो रोमांटिसिज्म है ये एक क्या बोलते, एक थॉट है, थॉट ऑफ पोएट्री, मतलब पोएट्री जो शुरू की गई थी एक विचारधा विचारधारा थी, वो आइडियोलॉजी थी, और उस आइडियोलॉजी को शुरू करने का जो श्रेय है, क्रेडिट है, वो विलियम वर्ड्सवर्थ को जाता है। इसमें और भी बहुत सारे पोएट्स हैं, जैसे आप देखें ओड टू ऑटम के जो पोएट हैं आपके जॉन कीट्स, वो भी एक रोमांटिक पोएट हैं, रोमांटिसिज्म को उन्होंने फॉलो किया। लामिया और हाइपेरियन नाम की किताबें वो जॉन कीट्स की ही लिखी गई हैं, और इसी में एंडाइमियन भी है, ओड टू ग्रेशन भी है, और भी किताबें। अनटचेबल कूली मुल्क राज आनंद ने लिखा, भाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है। टी एस एलियट कौन? मैकेविटी वाले, मैकेविटी द मिस्ट्री कैट जिन्होंने लिखा है, बीसवीं सेंचुरी के पोएट थे, याद रखेंगे, ट्वेंटी सेंचुरी। और द गीतांजलि को किसने लिखा? रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा, सब जानते हैं। 1913 में इनको नोबेल प्राइज मिला था इसी बुक के लिए। Summer in Calcutta, summer in Calcutta, ये किताब कमला दास ने लिखा है। किसने? कमला दास ने। आपकी जो लास्ट पोएम है माय ग्रैंड मदर्स हाउस, उसकी पोएटेस है ये। रूपर्ट ब्रूक किसकी तारीफ करते हैं? तो रूपर्ट ब्रूक इंग्लैंड की तारीफ करते हैं। क्यों? क्योंकि वो इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, इंग्लैंड के पोएट थे।
फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, प्रथम विश्व युद्ध में उन्होंने हिस्सा लिया था इंग्लैंड की तरफ से। बर्ट्रेंड रसल को अवार्ड मिला था। बर्ट्रेंड रसल कौन? Ideas that have helped mankind वाले जो राइटर हैं, उनको नोबेल प्राइज मिला था लिटरेचर के लिए। कब? 1950 में। अच्छा, एक सवाल आपसे कमेंट सेक्शन में बताओ कि Martin Luther King Junior, Martin Luther King Junior जो आपके चौथे चैप्टर के ओरेटर हैं, स्पीकर हैं, आई हैव अ ड्रीम के, इनको बताना है कि इनको नोबेल प्राइज कब मिला। अगला है, पंद्रहवीं सेंचुरी से लेकर के अब तक की जो इंग्लिश है, जो अभी चल रही है, वो मॉडर्न इंग्लिश है। कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि ओल्ड इंग्लिश का जो पीरियड है वो कब से कब तक है। आगे चलिए, गुजराती इक्विवेलेंट बहुत इंपॉर्टेंट है बॉस, वीवीआई क्वेश्चन है ये कि जो गुजराती इक्विवेलेंट है सिविलाइजेशन का वो क्या है। सिविलाइजेशन का मतलब गुजराती भाषा में क्या होता है, तो वो गुड कंडक्ट है। ये भी फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन है। अच्छा, नानू काका ये पिंच ऑफ स्नफ वाले दिल्ली आ रहे हैं, किस लिए आ रहे हैं भाई? तो टू सी सम पीपल, कुछ लोगों से मिलने, मंत्रियों से मिलने या अपनी बहन से मिलने, तो टू सी सम मिनिस्टर्स, उनका असल मकसद वही है। स्कॉलर जिप्सी दो बार अब तक पूछा गया एग्जाम में, हो सकता है इस बार तीसरी बार हो जाए। द स्कॉलर जिप्सी के राइटर कौन है? मैथ्यू अर्नोल्ड हैं, याद रखेंगे। किनको फादर ऑफ मॉडर्न नॉवेल कहा जाता है? आधुनिक नॉवेल का पिता। बहुत सारा बच्चा जेन ऑस्टन लगा देता है, कहीं पे हेनरी फील्डिंग लगा देता है, ये सब जवाब गलत है। रिचर्डसन सही जवाब है। आपको गूगल के आंसर पे नहीं जाना है। बहुत सारे बच्चे पिछले साल भी क्वेश्चन किए थे मुझसे आगे, सर हेनरी फील्डिंग दे रहा है गूगल पे, that is the right answer, लेकिन ऐसा नहीं है। आपकी बुक में लिखा हुआ है story of novel in English, जो आपका छठा चैप्टर है स्टोरी ऑफ इंग्लिश में, आप वहां पे जाइए, Richardson father of modern novel है, और इन्हो, इन्होंने एक किताब लिखा था पामेला नाम से। ये करेक्ट आंसर है आपका। And this one is the last question, और ये भी इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से है कि एक लाइन देगा आपसे, पूछेगा बताओ ये कौन वाले चैप्टर से है। वैसा ही एक क्वेश्चन है, civilization is that mode of conduct which points out to man the path of duty, ये इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से है। आपके ये पूरे थर्टी क्वेश्चंस होते हैं खत्म, लेकिन अगर आपको इसी तरह की पढ़ाई का मजा लेना है, फ्लेवर लेना है पूरे साल तक, तो आप जाइए, आपके लिए टॉपर्स 12th कोर्स कर दिया गया है, अब केवल 399 में 9 से 12 अप्रैल तक वैलिड है। और साथ ही हमने साइंस और आर्ट्स भी स्टार्ट कर दिया, यूट्यूब पर हमारा चैनल है okay science academy, okay arts academy, जहां दूसरी एकेडमी तीन चार पांच हजार की फीस रखती है, हम पूरे एक साल पढ़ाते हैं साइंस या आर्ट्स 999 में, लेकिन अब ईद के मौके पर हमने उस फीस को भी कर दिया है ओनली 899। सोचने की जरूरत नहीं है, प्ले स्टोर पर जाना है, okay englis academy आपको इंस्टॉल करना है और आपको mission 25 बैच से जुड़ जाना है साइंस और आर्ट्स के लिए। किसके लिए? साइंस और आर्ट्स के लिए mission 25 से, और इंग्लिश हिंदी के लिए या इंग्लिश उर्दू के लिए, क्योंकि हम इंग्लिश के साथ हिंदी उर्दू दोनों पेपर फ्री देते हैं, जिनका मैथिली संस्कृत है वो भी फ्री देते हैं। तो आपको एक कोर्स जिससे जुड़ना है लैंग्वेज के लिए वो है टॉपर्स कोर्स, और साइंस या आर्ट्स के लिए आपको जुड़ना है mission 25 से।
कोई प्रॉब्लम हो आपको ये नंबर दिया गया है, इन दो नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। शाम चार बजे आप शॉर्ट्स देखिए okay English academy पे, और शाम छह बजे एक लॉन्ग वीडियो देखिए। All the best, have a great day.